हेलो दोस्तो नमस्कार है आपका हमारे अपने यूट्यूब चैनल डिप्लोम वर्ड में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ आगरे उन्यूब्सिटी के बीएड एक्जाम के रिजल्ट के वारे में तो वीडियो में अंतर जरूर बने रहें क्योंकि आज की इस वीडियो में सारी चीज़े एनलाइसेस करके आपको बताने वाला हूँ तो जो चात चातर है मेरे चैनल पर पहली वार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर ले और वीडियो को लाज तक चरूर करते हैं जो आधाने पार्यज़ेश संवाएगों कि फूर रिकांड यह कंतर दिर्मैंडूर बाई लेकिन प्रेक्टिकल होने के बाद ज्यादा अडर टाम नहीं लगेगगा ऐखकर practical के marks जो होते हो पहले से decided होते है कि कौन से बच्चे को किस तरीके के marks देने हैं और कौन से marks देने है बहे जब practical हो जाएगा जब आगर ही निवड में गोर्जा ह प्रेक्टीकल हो जाएगा तो उसके जस्ट बात ही अक्ट्ईवर के लास्ट वीक तक आपको डेट मिल जाएंगी आपके कॉलेजिस से, आफिशल वैबसाइट से और आगरा उनिवर्सिटी अपना जो प्रेक्टीकल है, वो बिएट का जो प्रेक्टीकल है, वो नॉंबर का 1 विक में कराएगा जैसे ही आपका practical समाप्त होगा उसके ही एक हफ़ते बाद आपका जो result है बुजारी कर दिया जाएगा क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया कि marks देना, practical कराना एक सिर्फ एक formality होती है, practical पहले से ही तैय होता है कि इसको कितने marks बलेंगे तो आपको जो result है बेड एक्जाम का आगर उनिवर्सिटी के बेड एक्जाम को जो result है ठीक है, फुर नवंबर के second week में ही याने वाला है यह analysis करके मैंने आपको बताया है नवंबर के second week में आगर उनिवर्सिटी इपना result जारी करने वाला है तो वीडियो को लाज तक देखने के लिए बहुत बहुत अन्यवाद जुन रहे हैं मेरे चैनल के साथ टाटा बाई बाई